हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो चलिए बिना समय गवाए हुए आज के प्रश्नों को देखते हैं। भारत के प्रथम प्रभाववादी कलाकार का नाम बताओ। बिल्कुल ठीक आंसर होगा N S Bendre. N S Bendre का पूरा नाम क्या है कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, क्योंकि आजकल के एग्जाम्स में एक से दो प्रश्न कलाकारों के पूर्ण नेम से संबंधित देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट, 1930 से 40 के मध्य बेंद्रे ने किन किन स्थानों को चित्रित दृश्य चित्रों का प्रयोग किया? बिल्कुल ठीक आंसर होगा ऑप्शन बी बनारस, हरिद्वार, कश्मीर और इंदौर। नेक्स्ट, भारत में फाववादी कला की प्रेरणा सर्वाधिक प्रबल रूप में किसकी कृतियों में मिलती है? बिल्कुल ठीक आंसर होगा option A Sailoj Mukherjee. Next, Bharat में अभिव्यंजनावादी प्रवृत्ति किस कलाकार के समय से प्रारंभ हुई? chitrakala और मूर्तिकला में अभिव्यंजनावादी प्रवृत्ति किस कलाकार के समय से प्रारंभ हुई? बिल्कुल ठीक आंसर होगा रामकिंकर बैज। नेक्स्ट, रविन्द्रनाथ की प्रारंभिक कृतियों में कौन सी प्रवृत्ति दृष्टिगत होती है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए अभिव्यंजनावादी। नेक्स्ट है, भाववादी प्रेरणा लेने वाले वह भारतीय कलाकार कौन है जिन्होंने सपाट धरातल, लंबी आकृतियों, अभिव्यंजनापूर्ण रेखांकन एवं रंगों की ताजगी बनाए रखते हुए नवीन प्रयोग किए? बिल्कुल ठीक आंसर होगा शैलोज मुखर्जी। नेक्स्ट है, भारतवर्ष में अति यथार्थवाद का आरंभिक संकेत किसकी कृतियों में मिलता है? उत्तर होगा option B Rabindranath Tagore. Next है, अति यथार्थवादी कला के एक कुशल प्रारंभिक चित्रकार रहे हैं। उत्तर होगा हेमंत मिश्र।
नेक्स्ट है, हेमंत मिश्र कहाँ के थे? Option A Maharashtra, option B Meghalaya, option C Assam या फिर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा असम। हेमंत मिश्र का जन्म असम में हुआ था और इनका जन्म किस सन में हुआ था यह कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे। जिन्हें भी नहीं पता होगा कमेंट बॉक्स में ही पूछ लेगा, मैं वहीं आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट है, वह कौन सा चित्रकार है जिसकी कला में कंकाल के समान सिरविहीन मानव आकृतियों को असंभाव्य क्रियाकलापों में लिप्त दिखाया गया है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ए रामचंद्रन। नेक्स्ट है, द ग्रेव डिगर्स एवं ययाति किस कलाकार के चित्र हैं? ऑप्शन है Gaganendranath Tagore, option B Yamini Rai, option C Manjit Baba या फिर ऑप्शन डी ए रामचंद्रन। बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ए रामचंद्रन। नेक्स्ट है, ए रामचंद्रन की ने आकृतियों के पंख व पंजे आदि पक्षियों के समान लगे हुए दिखाए गए हैं। ऐसी आकृतियां किस प्रवृत्ति से प्रभावित हैं? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए अति यथार्थवाद। नेक्स्ट है, आकाश में तैरते हुए पत्थरों में भावहीनता की अति यथार्थवाद तकनीक का प्रयोग किसके चित्रों में दृष्टिगत होता है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा परमजीत सिंह। नेक्स्ट है, जस, जसवंत सिंह के अति यथार्थवादी चित्रों में क्या पाया जाता है? विकल्प ए क्रोधपन, दूसरा विकल्प है उल्लासपन, तीसरा विकल्प है डरावनापन या फिर इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल ठीक आंसर होगा ऑप्शन सी डरावनापन। नेक्स्ट है, लक्ष्मण पै के चित्रों में नारी आकृति तथा वनस्पति रूपों को भ्रमात्मक ढंग से संयोजित किया गया है, जहां दोनों एक प्रतीत होते हैं। यह चित्र किस वाद से संबंध रखता है? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा ऑप्शन ए अति यथार्थवाद।
नेक्स्ट है, दौड़ते हुए अश्वों के साथ जमीन पर लुढ़कता हुआ सूर्य नामक चित्र हुसैन ने बनाया है। चित्र किस प्रवृत्ति से मतलब संबंधित है? बिल्कुल ठीक, आंसर होगा ऑप्शन बी अति यथार्थवादी प्रवृत्ति। नेक्स्ट है, अति यथार्थवादी से प्रेरित चित्र नारी की जंघा पर बैठा गिद्ध नामक चित्र किस कलाकार की कृति है? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा एम एफ हुसैन। नेक्स्ट है, तांत्रिक कला आंदोलन में ज्यामिति अमूर्तता के साथ किसका प्रयोग हुआ है? उत्तर होगा कल्पनाओं का। नेक्स्ट, विशुद्ध अमूर्त शैली न रहकर दार्शनिक प्रतीकात्मक रूप में विकसित हुई। बिल्कुल ठीक, इसका उत्तर होगा तांत्रिक कला। नेक्स्ट है, ओम स्वास्तिक कमल लिंग तथा हाथ के छापे को लेकर प्रतीकात्मक चित्रण तथा दार्शनिक व्याख्या प्रस्तुति की किसने की? इसका उत्तर होगा जे स्वामीनाथन। नेक्स्ट है, किन दो भारतीय कलाकारों ने तांत्रिक पद्धति के आधार पर अपने चित्रों को रखा जिसका तंत्र साधना से कोई संबंध नहीं था? उत्तर होगा ऑप्शन बी लक्ष्मण पै और निरोध मजुमदार। नेक्स्ट, पलसीकर ने सपाट धरातल पर तांत्रिक मंत्रों, अक्षरों, त्रिशूल, नेत्र आदि चिन्हों के चित्रण में किससे संबंधित कलाकृतियां प्रस्तुत की? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा ऑप्शन डी नवतांत्रिक। नेक्स्ट है, वह दो भारतीय कलाकार कौन से हैं जो नवतांत्रिक के लिए विशेष महत्व रखते हैं? आंसर होगा गुलाम रसूल संतोष एवं सतीश गुजराल।
नेक्स्ट है, गुलाम रसूल संतोष ने किस सन से पुरुष व प्रकृति को मिथुन रूप में प्रतीकात्मक ढंग से प्रस्तुत कर तांत्रिक कला अपनाई? बिल्कुल ठीक, आंसर होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी। नेक्स्ट है, किस कलाकार ने चित्रों में, किस कलाकार के चित्रों में वृत्त, त्रिभुज, आयत, अर्धवृत्त आदि ज्यामितीय रूपाकार गहन ज्वालामुखी में से बाहर आते प्रतीत होते हैं जो अज्ञात प्रकाश से चमकते हैं? बिल्कुल ठीक, आंसर होगा गुलाम रसूल संतोष। नेक्स्ट, सतीश गुजराल ने किस सन में नवतांत्रिक कलाकृतियों को अमेरिका में प्रदर्शित किया? आंसर होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, तंत्र साधना के रहस्यों को समझने वाले साधन प्राचीन यंत्रों का रूप आज जो परिवर्तन हो गया है तथा हमें भी तांत्रिक लक्ष्यों को इन्हीं आधुनिक यंत्रों के माध्यम से समझना चाहिए, यह कथन किसका है? बिल्कुल ठीक, आंसर होगा सतीश गुजराल। नेक्स्ट, लीली बिंदु, सहस्रयार, माया, गणेश आदि चित्रों में आधुनिक मशीनी यंत्रों बिंबों को रहस्यात्मक व्याख्या करते हुए किस कलाकार ने चित्रित किया? बिल्कुल ठीक, आंसर होगा कृष्णा रेड्डी। माफ कीजिएगा, आंसर होगा सतीश गुजराल। नेक्स्ट, अधिकांश भारतीय चित्रकारों का यूरोपीय कला प्रवृत्तियों में से किस प्रवृत्ति में अधिक झुकाव रहा है? बिल्कुल ठीक, इसका आंसर होगा अभिव्यंजनावाद। नेक्स्ट है, अनुपम सूद, रणबीर सिंह कालेका और मंजीत बाबा की कला में किन तत्वों का प्रचुर प्रयोग दिखाई देता है? बिल्कुल ठीक, उत्तर होगा अति यथार्थवादी तत्वों का।
नेक्स्ट, यामिनी राय की चित्रशैली प्रभावित रही है। जैसा कि आप लोगों को पता है यामिनी राय का जो चित्र है वह किस शैली से प्रभावित रहा है, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स बॉक्स में देंगे, क्योंकि यह बहुत ही आसान प्रश्न है और जिससे मुझे भी पता चलेगा कि कितने लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखे हैं। नेक्स्ट, अमृता शेरगिल भारत में कब लौटी? बिल्कुल ठीक उत्तर होगा उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी। तो आज की क्लास में इतना ही। Thank you so much, thanks for watching.